प्राता बंदर बच्चो आज हम कक्षा नौमी कक्षा दस्मी नवम कक्षा है दशम कक्षाया के अंतरगत व्याकरण वीथी जो है व्याकरण को उनके पाटों को पढ़ेंगे और समझेंगे चलिए आईए पढ़ते हैं और समझते हैं जैसे कि आँ बच्चो देख रहे हैं आज का हमारा जो विशर है वह है संध्या एबं परिभासा प्रक्रण यह है भूती अध्यार ठीक है इसमें दिया है व्यावखारिक सुविधा के लिए प्रते व्यक्ति या पदार्थ को किसी ना किसी नाम से अभिःत किया जाता है इसी नाम को हम क्या कहते हैं संध्या कहते हैं प्रते व्यक्ति या पदार्थ को किसी ना किसी नाम से अभिःत किया जाता है इसी नाम को हम क्या कहते हैं संग्या कहते हैं व्याक्रण शास्त में संग्याओं एवं परिभासाओं का बहुत महात्व होता है इनका प्रयोग लागाओं के लिए किया जाता है व्याक्रण साहत्त में जो संध्याइं है उनकी परिभासा है उनका बहुत ज्यादा मात होता है है ना और इनका जो प्रेलोगे लावपली ज्यादस संध्याओं एवा परिभासाओं को समझने से व्याक्रण प्रक्रिया को समझने में सहायता मिलती है यदि हम निमती परिभासाओं को समझ लेंगे तो जो हम ग्याकर प्रक्रिया है या किस प्रकार से होती है उसको हमको समझने में सहायता मिलती है फिर है कुछ संध्याएं एवा परिभासाओं नीचे दी जाएं चलिए आएए उनकी परिभासाओं उनको हम पढ़े लिए और समझे लिए जैसे कि यहां पर सबसे पहले दिया है आगम क्या दिया है आगम मित्र वत आगमा किसी वण के साथ जब अन्य वण अलग से आकर जुड़ता है तो उसे आगम कहते है इसी वण के साथ जब अन्य वण अलग से आकर पर जुड़ता है तो उसकों के करते आगम यहने आया जैसे उधारन समझिए शिव धन छाया क्या शब्द बना यहां पर सिवच छाया यानि यहां जो वण जुड़ा वो कौन सा वण था चावण का आगम हुआ तो चावण का आगम हुआ इसलिए कौन सा क्या हुआ यह आगम हुआ है ना इसलिए इसको कहते हैं आगम किस वण का हुआ चावण का आगम हुआ शिव धन छाया सुवच छाया यहां चावण का आगम हुआ दूसरा है आदेश अब क्या है यह दूसरा जुम पढ़ेंगे, वह है आदेश, शत्रुवत आदेश हो, ठीक है, किसी वर्ण के इस थान पर, जब कोई दूसरा वर्ण रखा जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, आदेश कहते हैं, किसी वर्ण के स्थान पर, जब कोई दूसरा वर्ण रखा जाता है, तो उसे तो क्या कहते हैं यहां पर पॉल से बाड़ने का इक स्थान पर या का आदेश आदेश याने आदेश हो ना इक स्थान पर किस चीज़ का आदेश हुआ यहां का आधेश हुआ है इसलिए यहां पर अत्या चारा शक्ज बना इसलिए इसको कहलते हैं आधेश आप देखते हैं विशेश- पूर्व centr दोनों वणनों के स्थान पर एक वर्ण होना 1 और अधेश कहलाता है पूर्वımızı और पल् prochain पहले दूसरे दोनों बढ़नों के स्थान कर एक अधिश का है तो जैसे उधाये समझी महिर्षय में आधन ये दोनों को एक आधिश यान एक तो क्या बन गया यहां पर शब्द महेश्व या सब्द मना महेश्व तीसरा है उपधा अलों प्याद पूर उपधा अंतिम स्वार्या वगंजन से ठीक पहले आने वाले वाण को हम क्या कहते हैं उपधा कहते हैं यह जैसे लिंग ना ए ई है चोटी के नाता देख रहाएं द प्र देये हैं तो इसमें क्या है द बहुत हो है वह कुल सा वार्या अंतिम स्वार्य ठीक है और उससे पुरुल का वाण कौल न न न वार्याइश्व तो यह कौल सा योगधा हो गया इसी आदा के देखे धा धन आ तो इसमें क्या हुआ है किस प्रकार से इसमें धाव शब्द पुरा complete बनेगा इसमें चलिए इसको समझते हैं देखते हैं धाधन आ धनवा में आ तथा पट आ जो शब्द है ठीक है अब तथा और अब तब पट थी तो पाँ धन आ धन पाँ धन आ धन ता धन इमें ता तुझा है और पटती में ताउ तुझा है चलिए आगे पटते हैं समझते हैं अब देखें जे दिया है चौथा पट सुपिंग तपदम ठीक है ना सुप शू और जस्सू आउ जस्सू आधी 21 और 33 गी आधी इंख ट miss यह जह क्या है प्रत्यों के लगने पर क्रम्शर्च शब्दू एवं धादू रूब को पध कहते हैं पांद के से कहते हैं जैसे ने अब आध्या आपको समझाया सुख और तीं प्रत्यों के लगने पर क्रम्शाः शब्दों इंधात्मों को पद कहते जैसे इसमें दिया है रामा, बालका, लता, पठती, गच्छती, इत्याने सब क्या है ये पद कहलाते विशेश क्या दिया है केवर राम, बालक, लता, पठत, गम, आधी, पद नहीं कहे जा सकते अब है निश्ठा तो किस में क्या आएगा प्रत, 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 निश्ठा याने तवत, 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 नि पठितवान गतवान आदी विक्रण किसे कहते हैं धातू और तिन प्रत्यों के बीच आने वाले शक्ष याने ओशयन या शनू का आएका नू है ना शयन या इसका या शक्ष आधी प्रत्या विक्रण कहलाते हैं जैसे भवती में जैसे उदारन देखे भवती में जो भाधन ती के मत्र क्या है शप्वर याने भाधन आधन ती ठीक है ना तो विकरन के भेश सही घात्वें दस गणों में विभक्त होती हैं आउता है सही योग के भेशिव के सभर वर्ण नाम तो उस सोमीता के सही बिंचनों के प्राइन श्रुट्वा प्राइथि नहीं है स्वार नहीं लगा तो उसको क्या क्या क Lewis da और य था ब्रत्वा द्रृक्त जों? और रा ता और रा और वा इस प्रकार यदि गेंजन के बीच में स्वर्वार नहीं होते हैं तो यहां पर क्या कहते हैं उसको सहयोग कहते हैं ठीक है आप इसके बाद पढ़ेगे सहिता अब सहिता क्या है परा सन्नीकर्ष सहिता वर्णों की अक्त्यन समीक्ता को सहिता कहते हैं सहिता की अवस्था में सभी संदीकार होते हैं जैसे जगद्धन इशन में जित्ता धन इ में सहिता होने के कारण याने संदी होने से क्या बन गया जगदीशा है सब्द बन गया अब रेना सहीथा यह में समीफ तो जब इस हमी पायए शब्द तो क्या शब्द गया जब दीश सब्द गया घार्थ मैं इंव और वह और ऑप समप्रसार लूंड कि समप्रसार शक्राल इस प्रकार पढ़ते हैं, चलिए आभी पढ़ते हैं, आप इसी जो आपको हमेने अभी पढ़ाया तो उसके जो अभ्यास कारिका में जो प्रश्वता है, उसको भी थुछा सा पढ़ेंगे, आदो लिक्रित पदेध्यार, आदम वर्णान, आदेश्वर्णान, वह इस्पष्टी प्रत प आदमा हुआ है, फिर है यदि धन अपी, यद्ध पी, तो यहां पर किसीज का आदमा हुआ है, यहां आदेश है, यहां का आदेश हुआ है, आदम यहां पर आदेश है, और यहां पर आदेश है, यहां का आदेश हुआ है, फिर दिया है इति धन आदी, इत्यादी, तो यह किस्ती का या का अदेश हुआ है फिर चाया जुझते चांड में B दन इक्षपी अन विक्षपी वा का आदेश हुआ है इसकी का वा का आदेश यहां पर हुआ है तो इस प्रकार सबस्चों आपके इसमें यह दिया है जिसको कि आपको बहुत अच्छे से मैंने भी जो आपको आधमा और आदेश पढ़ाया उसमें इसके जो आंसार दूतर है दिये हुए है आपको लिखना है चलिए आपको परत्ते में इसके नाद है अधो लिखता अधो लिखने तालीकारता हो पद संध्य, संध्यक पदानी, प्रथक पृत्वा लिखत जैसे से दिया है सह, बजती, हरी, द्रश, हसामी, चल, मोनी, चलती, उते अब इसमें क्या करना है इस पर में जो संध्यक पदर है उसको क्या करना है आपको अलग लिखना है कौन कौन से आया है तो पहला आया है सा ये वाला दूसरा आया है बठती फिर है हसामी ये आया है फिर है मुनी कौन से आया है मुनी फिर है चलती ये आया है फिर है ते तो यह हो इसमें ये दिया इस प्रकार से यह जो दिये है अधोर लिक्त तारिखार पद्छंग पदानी पता तहुत ए आपको क्या करना है यह अधोर एक हो कि आपको पुत्वा लिखा दो आप इसमें देखें दिये है उत्तर जैसे दिया है महेश, उष्ण, गाधिशा, मात्कॉम, सज्जनह, क्लेश और पाव। ठीक है ना? अब सहयोग असरीं का हमें क्या कर ला है? बताएए सहयोग है ना? आप जो सहयोग इसमें क्या एगा जैसे दिया है? उष्ण, अब इसमें क्या क्या मिला है? तो इसमें मिला है शा और लॉण, तो ये बन गया शाथ उष्णा है, क्या शाथ बना? उष्णा है, फिर दिया है महात्कॉम, अब महात्कॉम, एक हमने उष्णा लिया, फिर दिया महात्कॉम, महात्कॉम में क्या क्या है? तब, दबलता हुआ फिर क्लेशा तो इसमें क्या है का और ला इस प्रकार से बच्चों मैंने आपको यहाँ पर व्याकरन समझाया उनके प्रश्णोत्रों को भी पढ़ाया और आप इनको भत अच्चे से रजिस्टर में आपनी कॉपी में बच्चों लिख लेंगे और लिखते जाना है बेटा आपको इनके जो भी उधारन दिये हैं उनको भी भत अच्चे समझना है और कॉपी रजिस्टर में जो भी आपने व्याकरन की बनाई उसमें लिख करके ल निए बाद बच्चू